दोस्तों, यहाँ पे स्वागत करते हैं आपका अपने इस यूट्यूब चैनल और यहाँ पर Tech Jadhav पर आए आपको बताते हैं कि कैसे आप एसएमएस के द्वारा state bank of india में अपना Mobile Number change कर पाएंगे, उसी के बारे में आपसे बातें करने वाला हूँ। बहुत सारे लोग तरीका बताएं, हम भी तरीका बताने का प्रयास कर रहे हैं। ओरिजिनल तरीका बताऊंगा, ओरिजिनल मेथड बताऊंगा, कैसे वर्क करता है, क्या प्रक्रिया, इसी के बारे में आपसे हम चर्चा करेंगे। बट वीडियो अच्छी लग जाएगी थोड़ी सी भी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सबसे पहले हमें क्या करना है, गूगल प्ले स्टोर में जाना, एक एप्लीकेशन आपको दिखाना चाहूँगा जिसका नाम है SBI क्विक, जो state bank of india के द्वारा ही लॉन्च की गई। इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं जिसके बारे में आपको समझाना चाहूँगा। इस ऐप को हम ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद मैं बिल्कुल शुरू से आ जाता हूँ। और देखिए यहाँ पर बहुत सारी सर्विस इसमें दी जाती हैं, जैसे कि आप यहाँ पे विदाउट लॉगिन भी कुछ कार्य कर सकते हैं और लॉगिन करने के बाद भी कुछ कार्य कर सकते हैं। यदि विदाउट लॉगिन की बात करें तो अकाउंट सर्विस आप ले सकते हैं, ATM कम डेबिट कार्ड के बारे में जान सकते हैं, mobile top up recharge deposit कर सकते हैं, लोन जमा कर सकते हैं, एनआरआई सर्विस का लाभ ले सकते हैं, पीएम किसान योजना का लाभ ले सकते हैं, एटीएम ब्रांच देख सकते हैं, हॉलीडे कैलेंडर देख सकते हैं, डिजिटल बैंकिंग जान सकते हैं, SBI यूनिपे जान सकते हैं और हेल्प डेस्क एंड फीडबैक के बारे में जान सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आप account service, card tokenization service, rates और डी रजिस्टर का ऑप्शन जान सकते हैं। दोस्तों हम लोग को क्या करना है, हम लोग को मोबाइल लिंक करना है। बहुत सारे लोग यूट्यूबर लोग ये तरीका बताएं तो मैं भी सोचा क्यों ना आपको थोड़ा सा बताया जाए, समझाया जाए। तो यहाँ पर जब हम अकाउंट सर्विस पे जाते हैं तो एक नंबर आता है यहाँ पे पॉइंट रजिस्टर, रजिस्टर में हम लोग जाते हैं और अपना Mobile Number यहाँ से लोग बताते हैं आप अपना Mobile Number डालिए। और Mobile Number डालने के बाद आपको क्या करना होता है, यहाँ से सबमिट के बटन पे क्लिक कर दीजिए और आपको Mobile Number लिंक कर दिया जाता है, ठीक ना। इस तरह से लोग बताते हैं, ठीक ना। प्लीज़ इंटर ए वैलिड ग्यारह डिजिट अकाउंट नंबर। देखिए यहाँ पर अकाउंट नंबर यहाँ पे डालने के लिए बोलता है और बहुत सारे लोग बताते हैं कि यहाँ से अपना Mobile Number डालिए बदल जाएगा। बट आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, देखिए यह फैसिलिटी किस लिए है। यह फैसिलिटी इसलिए है ना कि आप अपने मोबाइल बैंकिंग के सर्विस को ना यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ से आप Mobile Number नहीं चेंज कर सकते। और बहुत सारे लोग कहते हैं, एक नंबर दिखाते हैं लोग, बहुत सारे लोग बताते हैं कि यहाँ पर एक नंबर है, देख सकते हैं state bank of india का ही नंबर है, जीरो बानवे तेईस चौवालीस डबल जीरो डबल जीरो। इस पर लोग कहते हैं कि मैसेज किया जाए Mobile Number change करने के लिए, M B S R E G, और लोग कहते हैं नंबर पे मैसेज कर दीजिए तो आपका नंबर यहाँ से चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पर दोस्तों यदि ऐसा होता ना तो काफ़ी पॉसिबिलिटी हो जाती, मतलब बहुत सारे लोग यहाँ पे इस तरह से मतलब आ, हम लोग के खाते से अपना Mobile Number लिंक कर देते हैं, अपना मतलब हम लोग का अकाउंट नंबर डालते हैं और अपना मोबाइल डाल के लिंक कर लेते हैं। और यूपीआई से बहुत सारे आपको पता ही लेन देन हो जाते हैं। बट ऐसा पॉसिबल नहीं है दोस्तों। ये जो तरीका है देखिए क्या है, mobile banking service registration, M B S R E G का फुल फॉर्म होता है मोबाइल बैंकिंग सर्विस रजिस्ट्रेशन, यानी और हम ना यहाँ से यदि मोबाइल पहले से Mobile Number हमारा लिंक और ये मैसेज डाल देते हैं तो मोबाइल बैंकिंग की सेवा का लाभ ले सकते हैं, ठीक ना। यदि पहले से लिंक है तब, नया वाला नहीं यहाँ से लिंक होगा। देखिए नया लिंक करने का तीन ही तरीका है। देखिए दोस्तों, बात यहाँ पे लिंक करने की नहीं है, यदि एक भी रुपये हमारे खाते से कट जाए तो काफ़ी बड़ी बात होती है। तो जो भी तरीका सीखा जाए, ऑथेंटिक तरीका सीखा जाए, रियल तरीका सीखा जाए तो काफ़ी अच्छी बात होती है। आपको मैं बताना चाहूँगा, मैंने कस्टमर केयर से बात भी किया तो तीन तरीका उन्होंने बताया। पहला कि आप अपने ब्रांच जाके फॉर्म भरवा के करवा सकते हैं Mobile Number अपना लिंक या चेंज। दूसरा तरीका है कि आप अपने एटीएम कार्ड के थ्रू अपना Mobile Number लिंक या चेंज करवा सकते हैं। तीसरा है कि इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू आप अपना Mobile Number लिंक या चेंज करा सकते हैं। इधर उधर की ऐप के चक्कर में ना पड़ें, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों यह तो जो मैंने अब बताया state bank of india का है, बट यहाँ पे जो तरीका लोग बता रहे हैं वो गलत बता रहे हैं, ऐसे नहीं करना है। मतलब जो यूजर, जो यूट्यूबर लोग बता रहे हैं वहाँ पे देखिए बिल्कुल सही वर्क करता है एस बी आई, क्योंकि कोई दिक्कत नहीं, बट वहाँ पे लोग बताते हैं ऐसे करो ऐसे करो, ऐसा कुछ नहीं। और बहुत सारे मैसेज वगैरह हम बताने का भेजने का लोग कहते हैं, वो भी नहीं भेजना है आपको। और बहुत आ, सारी वेबसाइट और ऐप के भी बारे में लोग बताते हैं आपको, कहीं विदाउट ऑफिशियल जो ऐप है वेबसाइट है उसके अलावा कहीं नहीं कुछ करना है। और थोड़ा सा मेहनत किया जाए, अपने ब्रांच जाया जाए, यार पैसों की बात है, एक रुपये की भी बहुत बड़ी अहमियत होती है, तो अपने ब्रांच जाया जाए और वहाँ से लिंक करवाया जाए, काफ़ी अच्छी बात होती है। और हमारा अकाउंट भी सेफ रहता है, पैसा भी सेफ रहता है। तो हम सोचे कि आपको जेन्युइन जानकारी, रियल जानकारी दें। वीडियो अच्छी लगे तो सपोर्ट भी करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.